hi friends, मैं गुंजन, मैं आपका स्वागत करती हूँ bhagyalakshmi annpurna kitchen में। आज हम बनाएंगे आलू वो baigan और badi ki sabji, बहुत ही टेस्टी और डिलीशियस बनेगा। तो चलिए चलते हैं बनाने के लिए। उसके लिए हमने ये बड़ी लिया है, बेसन वाली बड़ी है, तो बड़ी ले लिया हमने। और इसे तेल में गरम करके कढ़ाई में थोड़ा सा स्लो फ्राई कर लेते हैं, हल्का सा फ्राई कर लेंगे इसे। देखिए हमारा बड़ी भी फ्राई हो चुका है अच्छे से। तो अब हम इसे निकाल लेंगे, कढ़ाई से बाहर निकाल लेंगे। यह बहुत अच्छे से फ्राई हो चुका है। इस तरीके से लाल करके फ्राई करें। तो ये फ्राई हो गया। अब इसको हम निकाल लेते हैं और इस कढ़ाई में हम 2 चम्मच तेल डाल देंगे और तेल गरम हो जाएगा तो हम इसमें पचफोरन और तेज़पत्ता और मिर्ची डाल देंगे। चटकने के लिए तड़का लगाएंगे। डाल दिया हमने फोरन में तेज़पत्ता और पचफोरन और मिर्ची, लाल मिर्ची। और इसमें ये बैंगन है और ये आलू इस तरीके से हमने टुकड़े कर लिए हैं और इसे इसमें डाल दिया। बैंगन के मोटे मोटे टुकड़े काटे, आलू पतला ही काटे, तो देख सकते हैं आप इस तरीके से सभी को काट लें और इसे डाल के अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। और इसमें अब हम अदरक लहसुन और प्याज का पेस्ट डालेंगे, जिसे अच्छे से बारीक कर लिया था हमने, पेस्ट बना लिया है, वो डाल देंगे इसमें हम 2-3 चम्मच और इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। थोड़ी देर तक फ्राई करेंगे इसको। तो ये फ्राई हो चुका है। तो अब हम इसमें सूखे मसाले डाल देते हैं, जिसमें हमने हल्दी डाला है आधा चम्मच और आधा चम्मच मिर्ची पाउडर डाला। मिर्ची पाउडर अपने टेस्ट के अनुसार डालें, तो ज़्यादा या कम अपने टेस्ट के अनुसार मिर्ची पाउडर डालें और इसे अच्छे से मिक्स कर लें। तो इसे अच्छे से फ्राई कर लेते हैं और फिर ये मिक्स हो चुका है। तो इसमें हमने आधा चम्मच धनिया पाउडर डाल दिया है और आधा चम्मच जीरा पाउडर डाल देंगे और इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। इसी तरीके से थोड़ी देर तक इसे फ्राई करेंगे, मतलब मसाला के कच्चेपन के टेस्ट हट जाए। फिर इसे तो इसमें नमक स्वाद अनुसार डाल देते हैं। थोड़ा देर फ्राई करने के बाद नमक डाल दिया। नमक अपने टेस्ट के अनुसार डालें, ज़्यादा या कम अपने टेस्ट के अनुसार आप कर सकते हैं। तो ये वीडियो अगर पसंद आए तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें और कमेंट में ज़रूर लिख के बताएं ये वीडियो आपको कैसा लगा। और ऑल पे भी ज़रूर दबाएं जिससे हमारी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको पहले मिले। तो आप देख सकते हैं इसी तरीके से धीरे धीरे फ्राई करेंगे। और अपने फैमिली और फ्रेंड में शेयर भी ज़रूर करें वीडियो को, फैमिली फ्रेंड्स में शेयर करें अगर पसंद आए तो। इसी स्लो फ्राई करते रहेंगे हम इसे इसी तरीके से। देख सकते हैं इसे हम इसी तरीके से फ्राई करते रहेंगे, बीच बीच में चलाते रहेंगे। अब इसमें हम वो बड़ी जो फ्राई करके रखा था वो बीच में डाल देते हैं। इसे साइड करके सारे सब्जी को और बीच में डाल के ऊपर से दबा दें, सब्जी से ढक दें और अच्छे से ढक के इसे अच्छे से धीमी आंच पे इसे पकाएं। जो बड़ी सीजने में अगर टाइम लगे तो थोड़ा सा टाइम लगता है, तो इसे ढक के अच्छे से पकाएं। इस बैगन के पानी में ही ये सीज जाएगी। अगर लगे तो थोड़ा सा पानी ज़रूर डालें। देख सकते हैं हमारा बड़ी थोड़ी खड़ी है अभी, तो इसमें थोड़ा पानी का ज़रूरत होगा तो हम इसमें थोड़ा सा पानी डाल दे रहे हैं, ज़्यादा नहीं, एक छोटा ग्लास से एक ग्लास पानी डालें और इसे ढक के अच्छे से पकाएं थोड़ी देर तक। आप देख सकते हैं इस तरीके से पका लें। और टमाटर भी आप इसी वक्त काट के डाल दें। हम टमाटर देना भूल गए थे, टमाटर डालने से बहुत अच्छा टेस्ट आता है। तो आप इसमें टमाटो डाल सकते हैं। टमाटर दिखाना हम भूल गए डालते हुए, हमने इसमें टमाटो डाला था। तो टमाटर आप बारीक बारीक काट के इसी समय डाल दें। और हमारी सब्जी लगभग तैयार है बनके। ये हमारा गल चुका है सारा चीज़। फिर थोड़ी देर तक और पकाएंगे इसको।
अब इसमें हम थोड़े से सब्जी मसाला डाल दिया है, इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ढक के थोड़ी देर तक पकने देंगे इसको। मसाले का कच्चापन का टेस्ट हटने के लिए थोड़ी देर तक ढक के पकाएं और इसे अच्छे से चलाएं। आप चाहें तो रस वाली सब्जी बनाएं या फिर इसी तरीके से सूखी सब्जी भी रख सकते हैं। चावल, रोटी, पराठा किसी के साथ भी खाएं, एंजॉय करके, बहुत ही टेस्टी होता है। Thank you for watching video.